और हमारे साथ विशेश मेहमान जुड़ चुकी है, हमारे साथ है प्रोफेसर निर्मला मौरिया जी, वाइस चांसलर है वीर बहादूर सिंग, पूरवांचल यूनिवरस्टी जौनपुर की, बहुत-बहुत स्वागत है मैम आपका एबीपी गंगा पर मैम सभी वीसी से हम यही सवाल कर रहे हैं और पहला सवाल आप से यही कि बीते एक साल में क्या बच्चों के कोर्स, स्टडी, स्लेबस उस लिहाद से क्या काम पूरा हो गया है, ओनलाइन क्लास के कारेंट कहीं ऐसा तो नहीं है कि स्लेबस अटक गया है और जो स्टूडेंट पूरे हो गए है, क्या योजना आपके पास है? क्रम वास इसले बार आपके सामें रख रही है, कि हमारी जो तैयालियां हो गई थी, पूरी हो गई है, हमारी ओनलाइन सक्षाएं जो है, हम लोग ने शुरू किया था, कोविद का एक बच फोड़ा हो चुपा है, मार्क में शुरू हुआ था यहां पर भारत में, और उस हम कि किस्मा, कि जाल दे पार ञण करते हुआ हैं, कि हम जानते ही कि परवरी मार्च में, मार्च में लॉग रगवा दूँ है, और ने और वोर्ल की पोड़िं आण परिक्साएं कि अ Also, सब शारी सभीशे आगी हो गई हैंन तो इसके पर इसके पर शात हैं, जोनपूर में श९ मतलब कोविड के ध्रोटोकॉल्स का ध्यान रखके कोर्स पूरा कराया गया है स्लेबस पूरा कराया गया है ओनलाइन ओफलाइन माध्यम या जिनको युनिवर्स्टी कैमपस आने के ज़रूत है वहाँ पर भी आप लोगों ने प्रोटोकॉल का ध्यान रखके क्लासस कंड़क कराई है तो मतलब इस पॉइंट पर अशूर हो सकते हैं कि स्टूडेंट्स का स्लेबस पूरा है लेकिन बड़ी समस्या आपके सामने ये भी होगी और मैं चाहूंगी आप बताएं कि इसके लिए क्या खाका ये योजना आपके पास है अब अंडग रजूट प्रोग्राम्स के लिए जो नई स्टूडेंट्स आएंगे 12 से प्रमोट होकर पास नहीं प्रमोट होकर तो आखिर उनको किस आधार पर दिया जाएगा एंट्रेंस और यदि एंट्रेंस की जरुवत पड़ती है तो क्या उसके लिए तयार हैं आप? बिल्कुल तयार हैं और हमारे यहां इस विजाले में कासी जगह है और मेरी क्या धार पर ही होगा यहां भी प्रवेत लिया जाता है भले वो प्रमोट होकर आ रहे हैं तो वो तो एड्मिसन दिया जी जाएगा और भल कि मैं हम लोग लगातार है बैक्षें भी कर रहे हैं विज्यापन विजेगिया जातुका है तो हम यह चाह रहे हैं कि अन्दी फॉर्ट एड्मिसन भी हो जहां आवस्टा पड़े तो हमारे विज्यास्थी जो सुन रहे हैं उन्हें बिल्कुल भी उसका मनोबल तोटा नहीं चाहिए हम विज्यास्यों के लिए बैसे हैं और वो एड्मिशन भी पाएंगे वो भी जाए नियमों का पादन करते हुए आएंगे बिल्कुल तो आपने एशोर किया कि किसी के भी साथ नाइंसाफी नहीं होगी और स्टूडेंट्स को डी-moralize होने की भी जरूत नहीं है सबके लिए रास्ते निकाले जाएंगे लेकिन मैं हम एक एहम सवाल ये भी आता है कि मेरिट के आधार पर ये एंट्रेंस के आधार पर तो बच्चे सलेक्ट होकर आते हैं लेकिन बहुत से बच्चे कल्चर और एक्टिविटीज कोटा उसका भी एक वेटेज होता है स्पोर्ट्स कोटा उसका भी एक वेटेज होता है उस आधार पर भी आते हैं तो उनके लिए क्या रास्ता निकालेंगे? जो लगातार बच्चों की काउंसिलिंग तजहाई करीज़ छे महीं है तो बलकि मत वे चाहिए उनके मनोबल नहीं जरना चाहिए और उनके विए ग्रेजिंग सिस्टम हम जा रहे हैं तो उनको एक नहीं मौका दिया जाना चाहिए कि वो ग्रेजिंग कुढार करने तो यह शा कोटे की उन चात्रों को भी मौका दिया जाएगा और उसी आधार पर विटेज दे के उनके भी एडमिशन के चांसे बनेंगे तो चात्रों का हर वर्ग यह शो देख रहा है और समय उसको इंतजार है कि आगे अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में जब एडमिशन होगा तो किस आधार पर होगा ऐसा तो नहीं है कि कहीं मेरा जो कोटा था उसके आधार पर मुझे अच्छे कॉलेज ना मिल पाएं अभी तक जब 12th के एक्जाम से एक्टिविटीज होती थी तो वो उस आधार पर आगे बढ़ते थे मैं मेरा अगला और अंतिम सवाल उन स्टूडेंट्स के लिए है जो फाइनल इयर में अपियर होंगे जिनके समय से एक्जाम होना इसलिए जरूरी है क्योंकि उनको फर्दर पोस्ट ग्रेजुएट या पीजडी प्रोग्राम में जाना होता है तो क्या वो एक्जाम समय से क यह स्मय हो गड़ी है मानः बताया कि Canada ऑफ्लाइन कू वगया ओनलाइन इसे बाक कशसाएं जब बंध होगया और साथमें कि इस में में आधेशी अदेश द़ह सब़गा और पूरा प्लान आपके पास है कि आखिर कैसे एक्जाम कंड़क्ट होंगे, किस तरह होंगे, प्रोटोकॉल्स का ध्यान रखा जाएगा और जिस तीसरी वेव की बात हो रही है, कम से कम उस खत्रे को भाबते हुए स्टूडेंट्स की सवास्त और सेहत के साथ खिलवार नहीं होगा, बहुत शुक्रिया एबिपी गंगा पर आने के लिए हमारे साथ चर्चा करने के लिए.